अब हम बात करेंगे क्वांटिटेटिव रिसर्च डिज़ाइन के बारे में। क्वांटिटेटिव रिसर्च डिज़ाइन जो है ये फोकस करता है वेरिएशन पे, वेरिएबल्स पे। सबसे पहले हम बात करेंगे वेरिएशन की। वेरिएशन से क्या मुराद है? सिंपल, वेरिएशन से मुराद है कोई भी ऐसी चीज़ जो वेरी करती हो, जो बदलती हो, जो सेम ना रहे, जो चेंज होती हो। तो वेरिएशन से ही VARIABLE का लफ्ज़ निकला है। VARIABLE से मुराद कोई भी ऐसी चीज़ है, कोई भी ऐसा सोशल फिनोमिनन है जो वेरी होता हो, जो चेंज होता हो। VARIABLE जो है वो कोई भी ऐसा करैक्टरिस्टिक है, कोई भी ऐसा सोशल फिनोमिनन है, कोई भी ऐसी वैल्यू है जो कि चेंज होती हो, जो कि बदलती हो, जो सेम ना रहती हो। Let's take some other examples. आपकी क्वालिफिकेशन जो है ये भी एक VARIABLE है। आपकी क्वालिफिकेशन में हो सकता है कि आपने मैट्रिकुलेशन किया हो, आपने इंटरमीडिएट किया हो, आपने बैचलर किया हो या आपने मास्टर्स किया हो। तो पार्टिसिपेंट जिन पर आप रिसर्च कंडक्ट कर रहे हो उनकी क्वालिफिकेशन जो है वो एक VARIABLE है, क्योंकि डिफरेंट पार्टिसिपेंट की जो क्वालिफिकेशन है वो डिफरेंट होगी, वो सेम नहीं होगी, वो चेंज होगी। ठीक है, अक्रॉस द पार्टिसिपेंट वो चेंज होगी। लेट्स टेक अनदर एग्जांपल कि आपकी इंटेलिजेंस, डिफरेंट पार्टिसिपेंट्स की इंटेलिजेंस जो है उनका स्कोर डिफरेंट होगा। इसी तरह आपकी एज, किसी की एज 15 साल हो सकती है, किसी की 20, किसी की 25, किसी की 30, किसी की 35। तो एज भी जो है ये एक VARIABLE है। यानी कि हर वो चीज़, हर वो फीचर या हर वो सोशल फिनोमिनन जो कि चेंज होता हो वो VARIABLE होता है। अब एक VARIABLE जो है वो डिफरेंट एट्रीब्यूट्स पर मुश्तमिल होता है। यानी कि जब आप कहते हैं कि मैरिटल स्टेटस एक VARIABLE है, क्योंकि इसमें सिंगल लोग भी हो सकते हैं, डाइवोर्स भी हो सकते हैं, मैरिड भी हो सकते हैं, तो आपका VARIABLE मैरिटल स्टेटस जो है उसमें सिंगल जो है वो एक एट्रीब्यूट है, उसमें मैरिड जो है वो एक अदर एट्रीब्यूट है, उसमें डाइवोर्स जो है वो एक और एट्रीब्यूट है। तो एट्रीब्यूट जो है वो आपके VARIABLE का एक आस्पेक्ट होता है। इसी तरह जब हम कहेंगे कि आपका इंटेलिजेंस स्कोर, तो किसी का इंटेलिजेंस स्कोर 100 होगा, किसी का 110 होगा। तो 110 जो है वो एक एट्रीब्यूट है इंटेलिजेंस स्कोर का। इंटेलिजेंस स्कोर एक VARIABLE है जिसमें 110 एक एट्रीब्यूट है। इसी तरह अगर हम बात करें आपकी एज की, तो एज एक VARIABLE है और उसमें 10 ईयर ओल्ड जो है वो एक एट्रीब्यूट है, 20 ईयर ओल्ड एक और एट्रीब्यूट है, 30 ईयर ओल्ड एक और एट्रीब्यूट है। तो इस तरह एट्रीब्यूट जो है वो एक VARIABLE का लेवल होता है, उसकी एक स्पेसिफिक कैटेगरी होती है किसी भी VARIABLE की, और एक VARIABLE में कई एट्रीब्यूट्स होते हैं। जैसा कि एज के मामले में 10 ईयर ओल्ड, 20 ईयर ओल्ड, 30 ईयर ओल्ड, ये डिफरेंट एट्रीब्यूट्स हैं एज VARIABLE के। अब हम बात करेंगे वेरिएबल्स की डिफरेंट types की।
तो एक VARIABLE जो है वो इंडिपेंडेंट हो सकता है, वो डिपेंडेंट हो सकता है, वो इंटरवीनिंग हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिपेंडेंट VARIABLE. इंडिपेंडेंट VARIABLE को अंडरस्टैंड करने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है। पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, ये एक HYPOTHESIS है। HYPOTHESIS के बारे में हम पिछले चैप्टर्स में बात कर चुके हैं। यहाँ पर अगर शॉर्टली HYPOTHESIS के बारे में बात करें तो HYPOTHESIS जो है वो एक टेस्टेबल स्टेटमेंट होती है दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स के बारे में। तो इस सिनेरियो में पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, इसमें पावर्टी और क्राइम जो है ये दो VARIABLE हैं और इनके दरमियान एक रिलेशनशिप है और इसे हम टेस्ट कर सकते हैं। तो पावर्टी की वजह से ये कहना कि क्राइम बढ़ता है, ये एक HYPOTHESIS है। अब इस HYPOTHESIS में जब हम कहते हैं कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, तो पावर्टी जो है वो कॉज कर रही है क्राइम को। पावर्टी की वजह से ही तो क्राइम बढ़ रहा है ना, तो पावर्टी जो है वो कॉज कर रही है क्राइम को। तो इस HYPOTHESIS में या इस स्टेटमेंट में पावर्टी जो है वो कॉज कर रही है, कॉज है क्राइम का, और क्राइम जो है वो इफेक्ट है पावर्टी का। ठीक है, तो किसी भी HYPOTHESIS में, किसी भी टेस्टेबल स्टेटमेंट में जो चीज़ कॉज कर रही होती है किसी इफेक्ट को, वो कॉज इंडिपेंडेंट होती है। ठीक है, वो कॉज इंडिपेंडेंट VARIABLE होती है और उसका इफेक्ट जो है वो डिपेंडेंट VARIABLE होता है। Let's take another example. अगर हम कहें कि एक बंदे के ज़्यादा मेहनत करने से उसके एकेडमिक स्कोर ज़्यादा होंगे, तो इसमें ज़्यादा मेहनत करना जो है वो कॉज है, वो बायस है किस चीज़ का, ज़्यादा नंबर लेने का। ज़्यादा मेहनत करने से इफ़ेक्ट होगा ज़्यादा नंबर लेना, तो इसमें ज़्यादा मेहनत करना जो है वो इंडिपेंडेंट VARIABLE है और ज़्यादा मार्क्स आना डिपेंडेंट VARIABLE है। ज़्यादा मार्क्स करना डिपेंड करता है ज़्यादा मेहनत करने पे। इन अदर वर्ड्स, एक इंडिपेंडेंट VARIABLE जो होता है वो कॉज होता है और वो इफेक्ट प्रोड्यूस करता है डिपेंडेंट VARIABLE में। अक्सर स्टूडेंट्स इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट VARIABLE में कंफ्यूज हो जाते हैं। इस कंफ्यूजन को दूर करने का एक आसान तरीका ये है कि जब भी आप दो VARIABLE देखें किसी HYPOTHESIS में, तो जो VARIABLE टाइम के लिहाज से या टेम्पोरल ऑर्डर से, हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा है टेम्पोरल ऑर्डर के बारे में भी, कि जो VARIABLE टाइम के लिहाज से पहले आएगा वो इंडिपेंडेंट VARIABLE होगा और जो टाइम के लिहाज से बाद में आएगा वो डिपेंडेंट VARIABLE होगा। I am not saying कि एक VARIABLE जो स्टेटमेंट में पहले आ जाएगा वो इंडिपेंडेंट VARIABLE होगा और जो बाद में आ जाएगा वो डिपेंडेंट होगा। नहीं, स्टेटमेंट में कोई भी VARIABLE पहले या बाद में आ सकता है। आई एम टॉकिंग अबाउट कि एक VARIABLE जो टाइम के लिहाज से पहले आ जाए। टाइम के लिहाज से पहले आने से क्या मुराद है? फॉर एग्जांपल, जब मैं बात करता हूं कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ रहा है, तो पावर्टी पहले आई ना, गुर्बत पहले आई तभी तो क्राइम आया ना। तो गुर्बत जो होगी वो पहले आ रही है, इसीलिए वो इंडिपेंडेंट VARIABLE है, और क्राइम जो गुर्बत के नतीजे में आया है वो डिपेंडेंट VARIABLE है। अब हम बात करेंगे इंटरवीनिंग VARIABLE की। इंटरवीनिंग वेरिएबल्स वो VARIABLE हैं जो इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट VARIABLE के दरमियान में आते हैं। लेट्स सपोज कि मैं कहता हूं कि एक स्पेसिफिक एरिया में पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, लेकिन उस स्पेसिफिक एरिया में लोग एजुकेटेड नहीं हैं, तो वो एजुकेशन के ना होने की वजह से क्राइम बढ़ रहा है, जबकि एज अ रिसर्चर मैं सोच रहा हूँ कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ रहा है। तो वो जो थर्ड VARIABLE है एजुकेशन का ना होना, वो रियल कॉज है क्राइम का। तो वो एजुकेशन का ना होना जो है वो थर्ड VARIABLE है और वो कॉज कर रहा है क्राइम को। तो इस सिचुएशन में बजाय कि पावर्टी कॉज कर रही है क्राइम को, वो एजुकेशन का ना होना कॉज कर रहा है क्राइम को। तो वो एजुकेशन का ना होना जो है वो थर्ड VARIABLE है। और अक्सर सिचुएशन में एक रिसर्चर समझ रहा होता है कि ये इंडिपेंडेंट VARIABLE है और ये कॉज कर रहा है इसको, हालांकि एक थर्ड VARIABLE उन दोनों वेरिएबल्स के दरमियान मौजूद होता है और वो कॉज कर रहा होता है उस स्पेसिफिक इफेक्ट को। इसको समझने के लिए हम एक और एग्जांपल लेते हैं। मैं कहता हूं कि जिन लोगों की बालों की लेंथ ज़्यादा है वो लोग ज़्यादा मार्क्स लेते हैं किसी भी एग्ज़ाम में। हालांकि एग्ज़ाम में ज़्यादा मार्क्स लेने की वजह थर्ड VARIABLE इंटेलिजेंस है, ठीक है। तो वो जो थर्ड VARIABLE है वो रिसर्चर जो है उसके बारे में अवेयर नहीं है। तो कोई भी क्वांटिटेटिव रिसर्च कंडक्ट करते वक्त रिसर्चर को इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखना चाहिए कि उसके पास जो इंडिपेंडेंट VARIABLE है और जो डिपेंडेंट VARIABLE है उनके दरमियान कोई थर्ड VARIABLE तो मौजूद नहीं है, वो तो कॉज नहीं कर रहा है इस रिलेशनशिप को। अब हम बात करते हैं कॉजल HYPOTHESIS की। तो जब मैं कहता हूँ कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है तो मैं कॉज बयान कर रहा हूँ क्राइम का कि वो है पावर्टी। तो ये एक HYPOTHESIS है जिसको रिसर्चर चेक करेंगे, जिसको रिसर्चर टेस्ट करेंगे अपनी रिसर्च में, ठीक है। तो इसे कहते हैं कॉजल HYPOTHESIS, यानी कि एक स्टेटमेंट में एक VARIABLE को इंडिपेंडेंट VARIABLE और दूसरे को डिपेंडेंट VARIABLE बनाकर ये बयान करने की कोशिश करना कि स्पेसिफिक फिनोमिनन का कॉज ये है, उसे कहते हैं कॉजल HYPOTHESIS। यानी कि कोई भी HYPOTHESIS या कोई भी स्टेटमेंट में जब हम किसी इफेक्ट का कोई स्पेसिफिक कॉज बयान करते हैं तो उसको कहते हैं कॉजल HYPOTHESIS. अब हम बात करेंगे क्रिटिकल HYPOTHESIS की। इसे क्रूशल HYPOTHESIS या क्रूशल स्टडीज़ भी कहते हैं। जब हमारे पास कोई स्पेसिफिक सोशल फिनोमिनन की दो या दो से ज़्यादा एक्सप्लेनेशंस होती हैं तो हम उन दो या दो से ज़्यादा एक्सप्लेनेशंस को कंपेयर करते हैं और उसके बाद एवेल्यूएट करते हैं कि कौन सा HYPOTHESIS जो है या कौन सी एक्सप्लेनेशन जो है वो ज़्यादा एक्यूरेट है। तो इसे कहते हैं क्रिटिकल HYPOTHESIS, यानी कि ये शो करना कि कोई एक स्पेसिफिक सोशल फिनोमिनन से मुतल्लिक ए HYPOTHESIS जो है वो बी या सी HYPOTHESIS से ज़्यादा सुपीरियर है, इसे कहते हैं क्रिटिकल HYPOTHESIS। लेट्स सपोज कि मैं एक सोशल फिनोमिनन क्राइम के बारे में ये एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, जबकि एक और स्टडी में इसी सोशल फिनोमिनन के बारे में कहा जाता है कि क्राइम जो है वो बढ़ रहा है एजुकेशन के कम होने की वजह से, जबकि एक और स्टडी में कहा जाता है कि क्राइम जो है वो बढ़ रहा है जेनेटिक्स की वजह से, यानी कि जेनेटिक्स जो है वो कॉज कर रही है क्रिमिनल बिहेवियर को। तो ये तीनों स्टडीज़ जो हैं ये बात कर रही हैं एक ही सोशल फिनोमिनन के बारे में जो क्या है क्राइम। तो इन तीनों स्टडीज़ को कंपेयर करना, इनके एक्सप्लेनेशन को कंपेयर करना, एवेल्युएट करना और ये जानना कि कौन सी एक्सप्लेनेशन जो है वो सुपीरियर है, ज़्यादा एक्यूरेट है, इसे कहते हैं क्रिटिकल HYPOTHESIS। जब भी हम कोई क्वांटिटेटिव रिसर्च कर रहे होते हैं तो हमारा सुपरवाइज़र हमें बताता है कि आपको एक Null hypothesis डेवलप करना है और एक अल्टरनेटिव HYPOTHESIS डेवलप करना है। तो इसके पीछे क्या लॉजिक है, ये अंडरस्टैंड करने के लिए कि हम Null hypothesis क्यों बनाते हैं, पहले हमें ये समझना होगा कि Null hypothesis क्या है। Null hypothesis में बेसिकली हम कह रहे होते हैं कि इंडिपेंडेंट VARIABLE और डिपेंडेंट VARIABLE जो हैं, यानी कि जो कॉज है और जो इफ़ेक्ट है, ये एक दूसरे से रेलेवेंट नहीं है। इफ़ेक्ट जो है इस कॉज की वजह से नहीं हो रहा है। हम इस चीज़ को झुटलाते हैं, इसको रिजेक्ट करते हैं कि इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट VARIABLE जो हैं उनके दरमियान कोई रिलेशनशिप है, या फिर डिपेंडेंट VARIABLE को इंडिपेंडेंट VARIABLE कॉज कर रही है। इन अदर वर्ड्स, हम Null hypothesis में ये कहते हैं कि डिपेंडेंट VARIABLE जो है वो इंडिपेंडेंट VARIABLE की वजह से नहीं है। फॉर इंस्टेंस, जब हम कहते हैं कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ता है, तो Null hypothesis में हम कहेंगे कि पावर्टी की वजह से क्राइम नहीं बढ़ रहा है, ठीक है।
जबकि अल्टरनेटिव HYPOTHESIS में हम कहेंगे कि पावर्टी की वजह से क्राइम बढ़ रहा है, ठीक है। अल्टरनेटिव HYPOTHESIS को एक्सपेरिमेंटल HYPOTHESIS भी कहते हैं और इसमें हम इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट VARIABLE के दरमियान रिलेशनशिप को एक्सेप्ट कर रहे होते हैं। हम कह रहे होते हैं कि इंडिपेंडेंट VARIABLE जो है ये कॉज कर रहा है डिपेंडेंट VARIABLE को, जबकि Null hypothesis में हम इस चीज़ को रिजेक्ट करते हैं। अब हम इसे रिजेक्ट क्यों करते हैं, इसको डिसकन्फर्म करने की लॉजिक क्या है? तो Null hypothesis को डिसकन्फर्म करने की लॉजिक नेचुरल साइंसेज में मिलती है हमें। नेचुरल साइंसेज का रूल यही है कि वो चीज़ों को झुटलाते हैं, ठीक है। तो इसी तरह जो कि हमने क्वांटिटेटिव रिसर्च जो है हमने बोरो की है नेचुरल साइंसेज के रूल से, तो इसमें भी हम किसी चीज़ को सही तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए उसे डिसकन्फर्म करते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ को कंफर्म करना या उसको प्रूव करना जो है वो कदरे आसान है। और हो सकता है कि हम कोई सेलेक्टिव ऑब्जर्वेशन करके या कोई स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशंस अपनी मर्ज़ी के कन्वीनियंट ऑब्जर्वेशंस उठाकर हम किसी चीज़ को प्रूव कर दें कि यस, कि ये कॉज की वजह से ये इफ़ेक्ट होता है। जबकि किसी भी चीज़ को, किसी भी ट्रू रिलेशनशिप को डिसकन्फर्म करना जो है वो कदरे मुश्किल चीज़ है। तो अगर कोई चीज़ डिसकन्फर्म नहीं होगी तो ज़ाहिर सी बात है उसे हम ट्रूली साइंटिफिक कह सकते हैं। इन अदर वर्ड्स, किसी इवेंट को ट्रू प्रूव करना इतना डिफ़िकल्ट नहीं है। इसीलिए नेचुरल साइंसेज जो हैं वो क्रिटिकली किसी भी चीज़ को रिजेक्ट करती हैं। सबसे पहले वो रिजेक्शन के डिफ़िकल्ट पैरामीटर पर कोई भी HYPOTHESIS या स्टेटमेंट को एवेल्युएट करती हैं, और अगर वो स्टेटमेंट उस रिजेक्शन की एवेल्युएशन से आगे बढ़ती है और ट्रू प्रूव होती है तो उसे हम थ्योरी मानते हैं और उस पर हमारा बिलीव बढ़ जाता है। अब हम बात करेंगे double barrelled and combination hypothesis की। इसे अंडरस्टैंड करने के लिए हमें पहले वाली ही एग्जांपल लेनी होगी ताकि आप लोग ज़्यादा आसानी से इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकें। फ़र्ज़ करें एक रिसर्चर HYPOTHESIS डेवलप करता है कि पावर्टी और एक जगह पर बहुत ज़्यादा लोगों के रहने की वजह से क्राइम बढ़ता है। तो यहाँ पर रिसर्चर जो है वो दो डिफरेंट वेरिएबल्स को कंबाइन कर रहा है। वो कह रहा है कि पावर्टी और एक जगह पर डिफरेंट लोगों के रहने की वजह से क्राइम बढ़ता है। हालांकि हो सकता है कि क्राइम सिर्फ पावर्टी की वजह से बढ़ रहा हो, या हो सकता है कि क्राइम सिर्फ एक जगह पर बहुत ज़्यादा लोगों के रहने की वजह से बढ़ रहा हो। तो इस चीज़ को एवेल्युएट करना एक रिसर्चर के लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो इसे कहते हैं डबल बैरल्ड HYPOTHESIS, यानी कि एक ही HYPOTHESIS में दो या दो से ज़्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को ले लेना और फिर कहना कि ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स जो है ये कॉज कर रही हैं इस डिपेंडेंट VARIABLE को। Let's take another example. एक रिसर्चर कहता है कि लंबे बालों और हाई आईक्यू की वजह से एक स्टूडेंट जो है वो एक एग्ज़ाम में हायर मार्क्स गेन कर रहा है, तो वो अपनी रिसर्च को ट्रू प्रूव कर लेगा।
क्योंकि हाई आईक्यू जो है वो एक ऐसा VARIABLE है जिसकी वजह से वाकई हाई स्कोर गेन किए जा सकते हैं, लेकिन लंबे बाल जो हैं वो एक एक्स्ट्रा VARIABLE है जो कि साथ में चल रहा है हाई आईक्यू के और बिल्कुल इररेलेवेंट है हाई आईक्यू से। तो आल्दो के रिसर्चर इस रिसर्च को ट्रू प्रूव कर लेगा, लेकिन वो ये नहीं जान पाएगा कि लंबे बाल जो हैं उनका कोई रिलेशनशिप नहीं है हायर मार्क्स से। तो ये हो गया एक डबल बैरल्ड HYPOTHESIS, जिसमें हम ये नहीं जान पा रहे कि ट्रूली लंबे बाल कॉज कर रहे हैं ज़्यादा मार्क्स को या फिर हायर आईक्यू जो है वो कॉज कर रहा है हायर मार्क्स को। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए एक रिसर्चर को चाहिए कि वो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखे कि वो एक ही VARIABLE को जो है वो एक VARIABLE का कॉज बताए। अब हम बात करेंगे कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS की। कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS में दो डिफरेंट वेरिएबल्स जो हैं वो अपनी इंटरेक्शन से कॉज कर रहे होते हैं एक डिपेंडेंट VARIABLE. फ़र्ज़ करें कि एक रिसर्चर कहता है कि ज़्यादा आईक्यू और ज़्यादा मेहनत करने की वजह से किसी भी एग्ज़ाम में ज़्यादा मार्क्स गेन किए जा सकते हैं। तो यहाँ पर ज़्यादा मेहनत करना और ज़्यादा आईक्यू दोनों मिलकर कॉज कर रहे हैं ज़्यादा मार्क्स के लिए। तो ये हो गया कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS, यानी कि कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS में दोनों वेरिएबल्स मिलकर अपने इंटरेक्शन इफेक्ट की वजह से एक चीज़ को जो है वो क्रिएट कर रहे हैं। तो कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS जो है ये डबल बैरल्ड HYPOTHESIS नहीं होता। कॉम्बिनेशन HYPOTHESIS जो है ये दो VARIABLE के इंटरेक्शन या इंटरेक्शन इफेक्ट की वजह से एक डिपेंडेंट VARIABLE को क्रिएट करता है। तो बाज़ रिसर्चेज में रिसर्चर्स कॉम्बिनेशन वेरिएबल्स खुद क्रिएट करते हैं, इसीलिए उन्हें डबल बैरल्ड HYPOTHESIS के साथ कंफ्यूज नहीं करना चाहिए।